Guys, this is Vijay Kumar Rathod F C S A. आज हम जानेंगे कि ईमेल के अंदर मल्टीपल फाइल्स आप अगर 25 एमबी से ज़्यादा है तो उसको कैसे सेंड कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको आपका जीमेल आईडी लॉगिन करना रहेगा। जीमेल आईडी लॉगिन करने के बाद यहाँ पर गूगल ऐप्स ऑप्शन आएगा, ये आपके प्रोफाइल पिक्चर के बाजू में ही दिखेगा। उसके अंदर ड्राइव पे क्लिक करना है। मेरी ड्राइव यहाँ पर ओपन हो रही है, ठीक है। यहाँ पर न्यू पे क्लिक करेंगे, फिर मैंने क्लिक किया फोल्डर, ठीक है। यहाँ पर फोल्डर का नाम दे देता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यूट्यूब के लिए जो भी कंटेंट है वो अपलोड करना चाहता हूँ, या तो मैं कोई पर्टिकुलर 25 एमबी से ज़्यादा जो पर्टिकुलर कंटेंट है, या तो वो वीडियो होगा, या तो पीडीएफ फाइल होगी, या तो आ, कोई वर्ड की फ़ाइल हो सकती है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन हो सकता है, डिपेंड्स ऑन the requirement, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ईमेल करके एक फोल्डर बना देता हूँ और क्रिएट करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर लिस्ट में आपको ईमेल पर्टिकुलर फोल्डर जो है वो दिखाई देगा। यहाँ पर फोल्डर मुझे मिल गया, मैं फोल्डर पे क्लिक किया। अगर मुझे कोई पर्टिकुलर कंटेंट 25 एमबी से ज़्यादा भेजना है तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, जो पर्टिकुलर फोल्डर एक मेंटेन कर लेंगे, वो फोल्डर मेंटेन करने के बाद वो फोल्डर ही डायरेक्ट हम ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपलोड कर देंगे। अभी हम देखेंगे कैसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है कंटेंट को। ओके, हम फोल्डर को सिलेक्ट करेंगे। सपोज़ ये मेरा SOFTWARE वाला फोल्डर है, मैं उसको सिलेक्ट किया और ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ। ये अभी अपलोड होगा। टोटल 10 फाइल्स हैं इसके अंदर। It's uploading now, let's see the process. यहाँ पर आप प्रोसेस देख सकते हैं, 4 आउट ऑफ 10 जो पर्टिकुलर फाइल्स थी वो अपलोड हो गई। यहाँ पर अपलोडिंग के बाद ग्रीन कलर का राइट आ जाएगा। इसको बंद कर देते हैं। हम SOFTWARE नाम के फोल्डर के अंदर जो भी कंटेंट है वो देखेंगे। ये मेन फोल्डर है, इसके अंदर एक्सेल फाइल्स हैं, पीडीएफ फाइल्स हैं, SOFTWARE है, वर्ड की फाइल है। एक्सेल की फाइल देखते हैं। सपोज़ ये एक्सेल की फाइल है, पीडीएफ फाइल है, यहाँ पर SOFTWARE है और वर्ड की फाइल है। तो अभी ये पर्टिकुलर जो फोल्डर है मुझे उसको शेयर करना है। मैं अपने दूसरे ईमेल अकाउंट में इसको शेयर करूँगा। मैं यहाँ पर मेल कंपोज कर रहा हूँ, कंपोज पे क्लिक करना है। सपोज़ मैं मेरा ईमेल आईडी डालता हूँ, Vijay Rathod, sorry for that, Vijay Rathod, ये रहा, ठीक है। जो भी पर्टिकुलर ईमेल आईडी है मैंने सिलेक्ट कर लिया। मैं यहाँ पर टेस्ट ईमेल करके कंटेंट एक्सेस कर रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पर आपकी क्रेडेंशियल्स होगी जो भी। और नेक्स्ट क्या करना है, जो भी अटैचमेंट का आइकॉन है उसके साथ में ही एक Google Drive का आइकॉन है। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेंगे इंसर्ट फाइल्स यूजिंग ड्राइव। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपने जो अभी रिसेंटली ईमेल करके जो फोल्डर बनाया है वो पर्टिकुलर फोल्डर यहाँ पर आपको एक्सेस करने के लिए मिल रहा है। तो आप अगर पूरा कंटेंट एक साथ ही शेयर करना चाहते हैं तो जो मेन फोल्डर है उसको सिलेक्ट करना है और इंसर्ट करना है। ठीक है, अदरवाइज़ क्या होगा कि आप सपोज़ कोई मिस्टेक कर रहे हैं कि भाई ईमेल फोल्डर ओपन किया और उसके अंदर सॉफ्टवेयर नाम का फोल्डर आप शेयर करना चाहते हैं तो वही एक ही फोल्डर शेयर होगा। उससे बेटर है कि आप पूरा कंटेंट अगर शेयर करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, जो मेन फोल्डर है उसको सिलेक्ट करेंगे और इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट कर दिया। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इंसर्टेड जो भी मेन फोल्डर है वो आप देख सकते हैं। मैं अभी यहाँ पर सेंड पर क्लिक करूँगा। सेंड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देगा आपको, जो भी यूज़र आप एक्सेस कर रहे हैं या तो आप जो भी कंटेंट दूसरे ईमेल आईडी के ऊपर भेज रहे हैं तो उसको एडिट का परमिशन देना पड़ेगा। It should be one और more than one email IDs. So यहाँ पर आप एडिट पे क्लिक करके फिर सेंड कीजिएगा और सेंड करते हैं। ठीक है, तो सेंड करने के बाद सेंट आइटम्स में आप देख सकते हैं कि जो पर्टिकुलर ईमेल है वो चला गया। तो अगर आपका 25 MB से ज़्यादा कोई कंटेंट है तो इस तरह से आप सामने वाले यूज़र को डेटा शेयर कर सकते हैं। इसके लिए एक मेन कंडीशन है कि आपके जो जीमेल अकाउंट के अंदर टोटल 15 GB आपको मिलते हैं। कैसे चेक करेंगे, आप बॉटम मोस्ट पे जाइए, आपका मेन इनबॉक्स पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ऑलरेडी मैंने ग्यारह point zero one G B use कर लिया है आउट ऑफ फिफ्टीन GB. ठीक है, तो आपको मैक्सिमम कितना मिलेगा, फिफ्टीन GB यूज़ करने को मिलेगा। यहाँ से हम थोड़ा सा और डिटेलिंग में जाएंगे तो आपने कितना पर्टिकुलर डेटा कहाँ पर यूज़ किया हुआ है वो भी डिटेलिंग देख सकते हैं। Let's see, Google Drive six point forty seven G B मैंने यूज़ किया है। जीमेल के अंदर जो भी मेरे मेल्स है वो four point fifty three G B है। और अदर ऑप्शंस आप यहाँ पर देख सकते हैं। गूगल फ़ोटोज़ मैंने ज़ीरो जी बी यूज़ किया हुआ है। सो इस हिसाब से आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कितना पर्टिकुलर डेटा कौन सा सेक्शन एक्सेस कर रहा है। सो इस तरह से हम Google Drive का यूज़ कर सकते हैं। It's quite useful to us. आपको कोई भी क्वेरी हो इस रिगार्डिंग प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए। Please like and share my videos. Thank you very much.